आज हम देखेंगे किसी computer की किसी item या like notepad गीट को text file हो या कोई folder हो एक जगह से दिसी जगह ले जाने केलिए हम क्या करेंगे like देखिए select करेंगे after right click करेंगे cut करते हैं लेकिन इसकी shortcut की भी आती है यह देखिए किसी पे item को select कीजिए और बाद में control और x कीजिए और जहां भी आपको फाइल ले जाने यह वहां पर पेस्ट करेंगे है लोग एक उदरन लेते हैं फोल्डर यह किसी भी यह में फाइल है जावस्क्रिप्ट की और उसका कंट्रोल एक्स करते हैं और यहां पेस्ट करते हैं और इसी फाइल को वापस इस फोल्डर में लेने के लिए इसे हम किसी फाइल को एक जगा से दृस्ट में लेते लेते फ्मवर्ड करते हैं dc